The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon and you never have to go anywhere else ever again.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr.Paramjeet, आप देख रहे हैं Dr.Education. दोस्तों, आप लोगों की डिमांड पे ये वीडियो बना रहा हूं। अ, सौरव गांगुली, बंगाल टाइगर, हमारे बीसीसीआई के प्रेसिडेंट, उनको हार्ट की बीमारी पाई गई है। 2 जनवरी को दोपहर में उनको भर्ती किया गया था। उनको चेस्ट में पेन, चेस्ट में, छाती में हैवीनेस, वॉमिटिंग और थोड़ा चक्कर आ रहा था और उनका चेकअप हुआ। ये कब हुआ? जब वो जिम में एक्सरसाइज कर रहे थे, राइट। और, आ, उनके टेस्ट किए गए तो उनको पाया गया कि उनको माइल्ड हार्ट अटैक है। माइल्ड हार्ट अटैक के लिए उनका एंजियोग्राफी नामक टेस्ट किया गया था। एंजियोग्राफी से ये देखा जाता है कि हार्ट की खून की नसों में कितना ब्लॉकेज है। 3 मेन नसें होती हैं हार्ट के अंदर, पेड़ के जैसे फैली होती हैं दिल के चारों तरफ, और उससे छोटी-छोटी महीन नसें निकलती हैं जो पूरे हार्ट को सप्लाई करती हैं। उनकी तीनों नसों में ब्लॉकेज पाई गई, जिसमें ज़्यादा पाई गई थी उस एक नस को वहीं के वहीं खोल दिया गया, एंजियोप्लास्टी किया गया ताकि वो जो माइल्ड हार्ट अटैक है वो रुक जाए और उनके हार्ट को कोई डैमेज ना हो। और वो एंजियोप्लास्टी करके उसको खुला रखने के लिए उसमें स्टंट लगा देते हैं, छल्ला लगा देते हैं। मेडिकेटेड दवा होती है जो वहीं दवा लगाई जाती है, जो उसके जो क्लॉट है, जो वहाँ पे प्लाक है, वो उसको खुला रखते हैं, साथ ही वहाँ पे क्लॉट को और घोलती है। तो ये दवा उनके साथ में ये treatment वहाँ किया गया उनको। और बाकी की जो दो नसें होती हैं, क्या होता है जब बलून, वो बलून लगाया जाता है तो वहाँ पर एक सेकंड के लिए या 10 सेकंड के लिए जब तक वो बलून फुलाया जाता है उस नस में ब्लड फ्लो बंद हो जाता है। अटैक क्यों होता है? इसीलिए होता है क्योंकि ब्लॉकेज आता आता है तो ब्लड फ्लो बंद हो जाता है। ब्लड फ्लो बंद होता है तो हार्ट डैमेज होने लगता है। इसको कुछ घंटों के लिए तो हार्ट की मसल्स, उसके अंदर के सेल्स जो हैं झेल सकते हैं, कुछ घंटे, 3 घंटे, 6 घंटे, इसे गोल्डन पीरियड बोलते हैं। अगर उन टाइम के बीच में 6 घंटे के अंदर, 24 घंटे के अंदर अगर वो जल्दी से खोल दिया जाए, 12 घंटे के अंदर खोल दिया जाए तो मिनिमम डैमेज, 6 घंटे के अंदर खोल दें तो ज़ीरो डैमेज, ये चांसेस होते हैं कि बच्चे पूरा का पूरा रिकवर हो सकता है। सो, इसी खोलने के टेक्निक को कहते हैं एंजियोप्लास्टी, और देखने की टेक्निक को कहते हैं जिसमें डाई डाल के, दवा डाल के एक्सरे में देखते हैं कि भाई वहाँ पे खून जा रहा है कि नहीं जा रहा, उसे कहते हैं एंजियोग्राफी। उनकी एंजियोग्राफी की गई, एंजियोप्लास्टी की गई, स्टंट डाला गया, क्लॉट घोलने के लिए दवाइयाँ चल रही हैं और साथ ही जो स्टंट है उसमें भी दवा लगी हुई है। तो ये सारे इलाज से यहाँ पर किया जाता है। लेकिन उनकी तीनों नसों में ब्लॉकेज, एक दो तीन, तो तीनों को क्यों नहीं एक साथ खोल दिया गया? क्योंकि ये ऑपरेशन है, ये एक तरीके का ऑपरेशन है, मिनिमली इन्वेजिव। इसमें एक सुई से किया जाता है, टांके भी मतलब चीरा फाड़ी नहीं किया जाती है, पैर के थ्रू या हाथ के थ्रू एक छोटी सी तार डाल के, कैथेटर बोलते हैं उसको, डाल के अंदर तक जाया जाता है, खून की नसों के अंदर से ही जाके वहीं से गुब्बारे से कर दिया जाता है। तो इसे ये मिनिमली इन्वेजिव होता है। लेकिन <clears throat> लेकिन जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि इसमें भी हम एक नस को खोल रहे हैं, वहाँ पर एक नस को जब बुला, बलून फुलाते हैं तो वो नस उस टाइम के लिए बंद हो जाती है, तो उस हार्ट के अंदर इट इज़ ऑल्सो स्ट्रेसफुल. तो हार्ट को अगर उस समय अटैक हो रहा है, चाहे माइल्ड हो चाहे मेजर हो, हम एक साथ तीनों नसों में स्ट्रेस नहीं डाल सकते। ऐसा करेंगे तो उस समय और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसीलिए किसी भी प्रकार के हार्ट अटैक में सिर्फ उस कल्प्रिट एक नस को खोला जाता है जो ब्लॉक होती है, उसको खोल के हार्ट अटैक को रोक दिया जाता है। उसके बाद हार्ट को रिकवर, क्योंकि अटैक है, चोट है, चोट लगने के बाद टांके लगा दिए तो घाव तो अभी भी है ना, वैसे ही वहां पे खून का नस बंद था, खून का सप्लाई बंद था, खून चालू कर दिया, लेकिन खून का सप्लाई बंद होने के लिए जो के बाद जो अंदर इंजरी हुई वो रहती है, उसको रिकवर होने के लिए समय देना होता है। इसीलिए दो हफ्ते का समय, हफ्ते का समय, जो भी समय, कभी बार महीने का समय दिया जाता है, depending upon time, depending upon injury, depending upon echocardiography, case to case basis पे कार्डियोलॉजिस्ट जो डिसाइड करते हैं उस समय उसके हिसाब से डिपेंडिंग उसको रेस्ट दिया जाता है। उसके बाद बाकी की दो नसों में आप स्टेंट लगा सकते हैं। वो हो सकता है बाकी की दो नसों में एक साथ लगाएं या एक एक करके लगाएं, depending upon case to case basis. और अगर बहुत ज़्यादा बड़ी बीमारी होती है या बीमारी अगर जड़ में होती है, जड़ ना रूट में होती है, तो बाईपास सर्जरी की भी ज़रूरत पड़ सकती है। मगर सौरव गांगुली के केस में बताया जा रहा है कि उनकी जो स्टेज्ड पीटीसी है, यानी कि उनकी बाकी की दो नसों में भी एंजियोप्लास्टी का ही प्लान बन रहा है, आगे चल के वो किया जाएगा। अब सबसे बड़ा सवाल जो दुनिया भर के लोग पूछ रहे हैं, जो हमसे पूछ रहे हैं या सबसे पूछ रहे हैं कि एक एथलीट को, एक ऐसे पर्सन को जो रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं, जो फिट हैं, तो उनको ये अटैक अगर हो रहा है तो बाकी सब का क्या होगा, तो बाकी सब कहाँ रह जाते हैं, इसका क्या कारण है, what is the reason. So याद रखिए, सिर्फ आपकी बैड लाइफस्टाइल उसका रीजन नहीं होता, जेनेटिक्स एक बहुत बड़ा रीजन होता है, आपकी जीन्स एक बहुत बड़ा रीजन होता है। और आज के डेट में कोविड नाइन्टीन ने यह साबित कर दिया है कि वायरसेस में ये टेंडेंसी है, ये प्रॉपर्टी है, ये कैपेबिलिटी है कि वो शरीर की कोएगुलेबिलिटी को बढ़ा दे, वहां क्लॉट बनने की क्षमता बढ़ा दे। कोविड नाइन्टीन के वजह से भी ब्लड पे क्लॉट्स बनते हैं, हार्ट अटैक होते हैं, स्ट्रोक होते हैं, तो एक वायरस से हो सकते हैं। तो दुनिया भर में करोड़ों वायरस हैं, दुनिया भर में करोड़ों लाखों अरबों वायरसेस हैं, आपके आसपास अभी इस वक्त भी वायरसेस हैं, उनमें टेंडेंसी है। यहाँ तक कि फैमिली हिस्ट्री में भी बहुत बड़ा पावर है। अगर आपकी जीन्स में, आपके फैमिली हिस्ट्री है कि आपके अंदर कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा बनता है या आपके अंदर कोलेस्ट्रॉल जमा होता है या प्लाक जल्दी बनता है, अटैक ज़्यादा होता है, फैमिली में सबको हुआ है, तो आपको भी रिस्क है। बल्कि ये बोला जाता है अगर आपके फादर को, अगर आपके इमीडिएट फैमिली मेंबर को हार्ट अटैक हुआ है तो you have a risk of say having the same kind of attack 10 years earlier, because अब जो लाइफ रह गई है, अब जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है, क्वालिटी ऑफ फूड है, वो सारे और ख़राब होते जा रहे हैं। और ज़्यादा ट्रांस फैट्स है, और ज़्यादा प्रोसेस्ड फूड है, और ज़्यादा इन्फ्लामेटरी फूड है, और ज़्यादा बैड हैबिट्स है, और ज़्यादा बैड कल्चर्स है। And who knows what people are doing, right? हमें तो भी उनकी फिटनेस लाइफस्टाइल दिखती है, लेकिन कहीं ना कहीं हर इंसान कुछ ना कुछ गलतियां करता है। कई बार खुद को नहीं पता होता कि हम क्या गलती कर रहे हैं। कोई स्मोकिंग कर रहा है, कोई ड्रिंकिंग कर रहा है, किसी को स्ट्रेस है, कोई सो नहीं रहा, नींद नहीं आ रही, ये सब कारण बन जाते हैं। डायबिटीज, हाइपरटेंशन, मोटापा, एक्सरसाइज नहीं करना, स्ट्रेस लेना, बहुत सारे कारण हो जाते हैं जिससे हार्ट अटैक के चांसेस बढ़ सकते हैं। सीआरपी लेवल्स बढ़ जाना, पहले सीआरपी लेवल्स अगर बढ़ते हैं तो सिर्फ हार्ट का सोचते थे, अब सीआरपी लेवल्स वायरसेस को देख रहे हो, viruses, any kind of inflammation, chronic inflammation in the body means your CRP or ESR is high and that increases your chances of heart attack. That increases your chances of heart attack. Heart attack. So एक हेल्दी रहना काफी नहीं है, आपको health के बारे में नॉलेज होना बहुत जरूरी है, आपको अपने फिटनेस लेवल के बारे में नॉलेज होना जरूरी है, अपने रेगुलर health टेस्ट करने जरूरी है। Very important, and one of the important test is your heart का टेस्ट। अपने दिल का टेस्ट रेगुलर करना जरूरी है। एक पेशेंट जिसको, अ, हार्ट में ब्लॉकेज बन रही हो, वो अगर पहले डायग्नोस कर ले अटैक होने से पहले, तो उस अटैक को रोका जा सकता है, प्रिवेंट किया जा सकता है और उसे हार्ट में कभी अटैक ही नहीं होगा अगर हम उसे अटैक से पहले ही खोल दे और उसमें जो भी दवा चला लें या स्टंट लगा लें या बलून कर लें, काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं दुनिया में। लेकिन अटैक आने के बाद में स्टंट लगाना पड़ता है, तुरंत उसे या तो क्लॉट घोलने की दवा देनी पड़ती है। दोनों में से एक ही ऑप्शन बचता है आपके पास, थ्रोम्बोलिसिस या स्टंट। और उस समय जान बचाने के लिए दो ही ऑप्शन है, मैंने कई बार अपने वीडियो में बताए हैं, वो एक इमरजेंसी है, right. So heart attack is serious and prevention is more important. जो टेस्ट आपको रेगुलर कराने चाहिए एक पर्टिकुलर उम्र, खासकर प-, 35-40 की उम्र के बाद, हर 2 साल, हर साल आपका हार्ट का test, ECG, echocardiography and a stress test, ये होने चाहिए। स्ट्रेस टेस्ट में ट्रेडमिल टेस्ट है, स्ट्रेस इको है, टीएमटी सुना ही आपने, स्ट्रेस इको है, स्ट्रेस थैलियम है, इनमें से कोई टेस्ट आप करा सकते हैं। तो ये रेगुलर हर साल या 2 साल में होना चाहिए, डिपेंडिंग अपॉन आपकी फिटनेस लेवल, ताकि पता चले कि आपके हार्ट पे क्या बीमारी आ रही है, आपके रिस्क फैक्टर्स मैनेज होना चाहिए, आपका फैमिली doctor होना चाहिए, आपके डॉक्टर्स का रेगुलर डिस्कशन होना चाहिए। It's important.
सो, ये मत पूछिए कि उनको हो गया तो हमें हमें होगा कि नहीं होगा, ये पूछिए कि आप कितने नॉलेजेबल है अपनी health के बारे में, आपको कितना पता है कि आपके क्या रिस्क है। और याद रखिए जनाब, हार्ट अटैक, हार्ट में ब्लॉकेज, एथेरोस्क्लेरोसिस सबको होता है, आपको भी मुझे भी एक उम्र के बाद। ये नॉर्मल एजिंग है, ये एज प्रोसेस है। बिल्कुल जैसे रिंकल आते हैं, बिल्कुल जैसे बाल सफ़ेद होते हैं, किसी के जल्दी होते हैं, किसी के बाद में होते हैं, किसी के रिंकल जल्दी आते हैं, किसी के बाद में आती है। कारण क्या? आपकी और हमारी लाइफस्टाइल डिफरेंस। तो अगर आपकी लाइफस्टाइल बुरी है, आप अपना ख्याल नहीं रखते, अगर आप स्ट्रेस में हैं, आप नींद नहीं लेते, आप टबैको लेते हैं, मोटे हैं, डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, आपके कोई ड्रग्स लेते हैं, उल्टी सीधी दवा खाते हैं, बहुत ज़्यादा चिंता में हो, लाइफ अच्छी नहीं है, आराम नहीं करते, तो आपको हर वो बीमारी जो क्रोनिक लाइफस्टाइल इलनेस है उसके चांसेस बढ़ जाएंगे, इंक्लूडिंग हार्ट अटैक, इंक्लूडिंग स्ट्रोक। तो अपने लाइफ को टटोलिए, अपने अंदर झांक के देखिए और इस वीडियो को शेयर करिए हर इंसान के लिए कि भाई ये आपको भी हो सकता है। Please do this. Thank you so much. Stay connected, stay healthy.